हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीख लेंगे magic trick of perfect square. एक Perfectsquare number है कि नहीं है उसको जानने के लिए हम आपको एक Magic Trick देंगे। उस ट्रिक यूज करके आप एक सेकेंड भी नहीं लगेगा, आपका Perfectsquare number निकल जाएगा एग्जाम में। कैसे निकल जाएगा, इधर में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, which of the following number is a perfect square. Answer करने से पहले एक बात बोल देता हूँ कि Perfectsquare, Perfectsquare कौन नंबर है और Perfectsquare कौन सा नंबर नहीं है, कैसे निकला। Perfectsquare है जिसको डिवाइड करने से remainder नहीं रहेगा वो है Perfectsquare, और जिसको remainder रहेगा वो Perfectsquare नहीं है। याद रखिए, ये remainder रहेगा डिवाइड करने से। डिवाइड कौन सा है, तो ये लॉन्ग डिवीजन मेथड है। मेरे इस चैनल में दो वीडियो दिया हुआ है, फुल concept दिया हुआ है। इस डिवीजन Perfectsquare निकलने के लिए एक डिवीजन रूल दिया हुआ है, आप लोग एक बार देखिए। उस दोनों वीडियो देखने से आप लोगों को फुल concept क्लियर हो जाएगा, एक बार देख लीजिए। तो हम आएंगे इस क्वेश्चन को, which of the following number is a perfect square. A में A1057, बी में दिया है 23453 और सी में 7921 और डी में दिया है 2,22,222। उसको हम आंसर निकालना है। तो हमें ये जो चार ऑप्शन है उसको एक एक करके एग्जाम करेंगे, उसको टेस्ट करेंगे कि ये Perfectsquare है कि नहीं, ये है कि नहीं है, ये है कि नहीं है। उसको टेस्ट करेंगे तो हमारा वो एग्जाम में कितना टाइम खराब होगा, उसको 2 मिनट जाएगा, उसको 2 मिनट, उसको 2 मिनट, उसको 3 मिनट, 10-15 मिनट लगेगा। तो इतना टाइम हमारे पास एग्जाम में नहीं होगा। तो एकदम सिंपल सा Magic Trick सीख लीजिए। जो नंबर दिया हुआ है उस नंबर का लास्ट में जब आपका 2 3 7 और 8 ये चार नंबर रहेगा, 2 3 7 और 8 ये चार नंबर रहेगा, तो वो नंबर आपका Perfectsquare number नहीं होगा। तो देख लीजिए 2 3 7 और 8 ये चार नंबर जब नंबर का लास्ट में रहेगा तो ये Perfectsquare नहीं होगा। तो हमारा इधर में कौन सा कौन सा नंबर है, तो बी ऑप्शन बी में 3 है, ए में 7 है और डी में 2 है। 2 2 3 7 ये तीन ऑप्शन में 2 3 7 दिया हुआ है। तो मीन्स ए बी और डी ऑप्शन हमारा नहीं होगा, तो आंसर होगा हमारा 7921। C is the right answer. तो C is the right answer. C को हम टेस्ट करेंगे 7921, इसको डिवाइड करेंगे लॉन्ग डिवीजन में, एट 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 जा सिक्सटी फोर और इधर में रहेगा 15, इधर में 2 1, तो एट टू इज सिक्सटीन और इधर में नाइन, नाइन लेने से उसको 1521 हो गया, remainder ना नहीं है, तो इधर में remainder नहीं है, तो ये Perfectsquare है। That means C is the right answer. ऐसा ही ट्रिक आप लोग सीख लीजिए एग्जाम के लिए, ऐसा ही ट्रिक वेरी इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिए ये 2 3 7 और 8 नंबर जब कोई नंबर के लास्ट में रहेगा तो आपका वो Perfectsquare नहीं होगा। और याद रखिए Perfectsquare और याद रखिए perfect, perfect square, perfect square means उसका remainder नहीं रहेगा, remainder जीरो रहेगा, वो Perfectsquare है। और जिसका remainder one two three, one two three seven जो रहेगा, जो भी remainder रहेगा वो Perfectsquare नहीं है। ये दोनों डिफरेंस सीख लेना है, याद रखना है। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा है, Magic Trick कैसा लगा है, अच्छा लगा है तो एक बार लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे ही वीडियो मिलने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही वीडियो आप लोगों को मिलते रहेगा चैनल को सब्सक्राइब करने से। तो थैंक यू फ्रेंड्स।